तो हम लोग दिख रहे थे अपना विज़न का टेस्ट फाइव नंबर का, उसमें हम लोग ने फोर्टी क्वेश्चन कर लिए हैं। अब आगे के देखते हैं क्वेश्चन फोर्टी वन। निम्नलिखित प्रतिमाओं पर विचार कीजिए। एक खड़े हुए बुद्ध की प्रतिमा सारनाथ, दूसरा अनंत शेषशाही विष्णु प्रतिमा देवगढ़, तीसरा मूल रूप से अहिछत्र के शिव मंदिर में स्थापित गंगा और यमुना की दो आदमकद प्रस्तर प्रतिमाएँ। तो उपयोग में से कौन सी प्रतिमा प्रतिमाएँ गुप्त काल की हैं? ए एक दो तीन, दूसरा बी दो तीन, सी केवल एक, डी केवल एक दो। तो आपको इसका आंसर बताना है। तो फोर्टी वन का हमारा ए सही है। सारनाथ से प्राप्त खड़े हुए बुद्ध की प्रतिमा अपनी परिपक्व अवस्था में गुप्त काल का एक उत्कृष्ट उदाहरण है। जो सारनाथ से बुद्ध की खड़ी हुई प्रतिमा प्राप्त हुई है वो गुप्त काल का उदाहरण है, ठीक है, गुप्त काल के समय की है। कोम कोमलता से ढकी हुई आकृति में दाहिना हाथ संरक्षण की स्थिति को प्रदर्शित करता है। मथुरा स्थित बुद्ध की मूर्ति में निपुणता पूर्वक काटकर बनाई गई वस्त्रों की परतों से भिन्न इसमें प्रतिमा में पारदर्शी वस्त्रों के किनारे मात्र को दर्शाया गया है। गुप्त काल के दौरान भारतीय मंदिर के विशिष्ट तत्व उभरे और तथा नम्र रूपों का प्रयोग सामान्य वास्तुशिल्प योजना के अभिन्न अंग के रूप में सराहनीय ढंग से किया जाने लगा। देवगढ़ के मंदिरों तथा उदयगिरी और अजंता के मंदिरों के उत्कृष्ट प्रस्तर अपने सजावटी विन्यास में मूर्तिकला के उत्कृष्ट नमूने हैं। जो देवगढ़ के मंदिर हैं, ठीक है, उदयगिरी और अजंता के मंदिर हैं, ठीक है, वो भी क्या है इसको आ, मतलब मूर्तिकला के वो उत्कृष्ट नमूने हैं। देवगढ़ मंदिर में शेषशायी विष्णु के एक विशाल पट्टिका इसका एक उत्तम उदाहरण है। अनंत सर्प शाश्वतता का प्रतीक है और उस पर जागते हुए लेटे विष्णु की प्रतिमा विश्व के विनाश और इसके नवीन सृजन के बीच की अवधि में परम सत्ता का प्रतिनिधित्व करती है। चतुर्भुज विष्णु आदिशेष की कुंडलियों पर आकर्षक रूप से लेटे हुए हैं। आदिशेष के साथ फन उनके मुकुट वाले सिर पर एक छत्र का निर्माण करते हैं। उनकी पत्नी लक्ष्मी उनके दाहिने पैर को दबा रही है और दो परिचारक उसके पीछे खड़े हैं। मतलब ये पूरा वर्णन दे रहा है क्या है, ठीक है, तो इसको आपको देखना है एक बार, मतलब हल्का सा दिमाग में रख लीजिए। विभिन्न भगवान और देवता आसपास आसमान में खड़े हैं। निचली पट्टिका में दो दानव मधु और कैटभ आक्रामक मुद्राएं विष्णु के चार मूर्तिमान अस्त्रों को चुनौती दे रहे हैं। अहिच्छत्र में शिव मंदिर के ऊपरी चबूतरे की ओर जाने वाली प्रमुख सीढ़ी के पार्श्व के आलो में मूल रूप से स्थापित गंगा और यमुना दो आदमकद पक्की मिट्टी की मूर्तियों का संबंध गुप्तकाल चौथी शताब्दी ईस्वी से है, ठीक है। तो देखिए अहिच्छत्र में जो शिव मंदिर के ऊपरी चबूतरे की ओर जो जाने वाली जो प्रमुख सीढ़ी के पार्श्व के आलो के मूल रूप से स्थापित जो गंगा यमुना की जो आ, दो आदमकद पक्की मिट्टी की मूर्तियां हैं वो गुप्त काल की चौथी शताब्दी ईस्वी से है। गंगा और यमुना अपने अपने वाहक मकर और कछुए पर विराजमान है। इनके जो वाहक हैं मकर, गंगा का और यमुना का जैसे कछुए, उस पर वो विराजमान है। फोर्टी वन का हमारा ए सही है, एक दो तीन तीनों ही जो है वो गुप्त काल की हैं, ठीक है। खड़े हुए बुद्ध की प्रतिमा सारनाथ में, अनंत शेषाशाही विष्णु प्रतिमा देवगढ़ की और मूल रूप से अहिच्छत्र के शिव मंदिर में स्थापित गंगा यमुना की दो आदमकद प्रस्तर प्रतिमाएं तीनों ही गुप्त काल की हैं।
अब फोर्टी टू देखते हैं। बिना किसी तीव्र झटके और उछाल के सुंदर लालित्यपूर्ण मृदु शारीरिक अभिनय इस नृत्य रूप की प्रमुख विशेषता है। यह लाम्य शैली से संबंधित है जो स्त्रीत्वपूर्ण, कोमल और सुंदर है। पाद कार्य संक्षिप्त नहीं है तथा उसे कोमलता के साथ प्रस्तुत किया जाता है। हस्त भंगिमा और विलक्षण मुख्य अभिव्यक्ति के साथ मुखाभिनय को महत्व दिया जाता है। बहुत सी अभिनय मुद्राओं को ननगियार कुथु और महिला लोक नृत्य कई कोतिकली और तिरुवतिराकाली से लिया गया है। उपयुक्त परिच्छेद में निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली का वर्णन किया गया आपको बताना है। A Kuchipudi, B Kathakali, C Mohiniyattam, D Bharatanatyam. तो बताना है इस वर्णन से कि किसका ये बात कर रहे हैं। फोर्टी टू का जो हमारा सी सही है, मोहिनीअट्टम की बात हो रही थी। मोहिनीअट्टम की व्याख्या वास्तव में मोहिनी के नृत्य के रूप में की जाती है। ये केरल की शास्त्रीय एकल नृत्य शैली है, केरल की है शास्त्रीय नृत्य शैली और एकल नृत्य एक जन करता है। मोहिनी विष्णु पौराणिक कथाओं में एक दिव्य अप्सरा के रूप में वर्णित है, मतलब एक अप्सरा थी मोहिनी। मोहिनीअट्टम का वर्णन स्वरूप विकास की एक लंबी प्रक्रिया के माध्यम से विकसित हुआ। इसका उद्भव केरल के मंदिरों में हुआ था। स्टार्ट कैसे हुआ, कहाँ हुआ था? केरल के मंदिरों में। मोहिनीअट्टम नृत्य की मुख्य विशेषताएं क्या है? बिना किसी तीव्र झटके उछाल के सुंदर लालितपूर्ण मृदु शारीरिक अभिनय इस नृत्य की मुख्य विशेषता है। यह लास्य शैली से संबंधित है, मतलब ये किससे जुड़ा है? लास्य शैली से, कोमल शैली से डांस के, जो स्त्रीपूर्ण कोमल और सुंदर है। अभिनय के में सर्पण द्वारा बल दिया जाता है तथा पंजों पर ऊपर नीचे अभिनय किया जाता है, जो समुद्र की लहरों, नारियल ताड़ के वृक्षों, खेतों में धान की फसलों के लहराने से मेल खाता है। पाद कार्य संक्षिप्त नहीं है, उसमें कोमलता से, उसे कोमलता से प्रस्तुत किया जाता है। हस्त भंगिमाओं, विलक्षण मुख्य अभिव्यक्ति के साथ मुखाभिनय को महत्व दिया जाता है। अभिनय को ननगियार कुथु और महिला लोक नृत्य कई कोतिकली और तिरुवतिराकली से ग्रहण किया गया है। ठीक है, इन नृत्य से इसको, इसके अभिनय को ग्रहण किया गया है। मोहिनीअट्टम में अभिनय पर बल दिया जाता है, इसमें अभिनय पर बल दिया जाता है। नृत्य की पद, पदों और, और पद वर्णमों जैसी नृत्य योजनाओं के विषय और भावों से स्वयं को सम्मिलित करती है। इसमें मुख की भंगिमाओं पर विशेष ध्यान दिया जाता है। जो मुख की भंगिमा देखी जाती है कैसी है? हस्त भंगिमाओं की कुल संख्या चौबीस है। जो हस्त भंगिमाएँ होती है उसकी संख्या चौबीस है। ये मुख्य रूप से हस्ता लक्षण दीपिका से ली गई है। इस पाठ का पालन कथकली में भी किया जाता है। ठीक है, हस्ता लक्षण दीपिका से ही ली गई है हस्त भंगिमाएँ। ठीक है, इसका यूज़ हम कथकली में भी करते हैं। कुछ हस्त भंगिमाएँ नाट्यशास्त्र, अभिनय दर्पण, बलराम भरतम से भी ग्रहण की गई हैं। ठीक है, विभिन्न भंगिमाएँ चेहरे के भाव नाटकीय और या कठोर पारंपरिक नाट्यधर्मी की तुलना में प्राकृतिक ग्राम और यथावर्ती लोकधर्मी होते हैं। तो ये फोर्टी टू में जो हमें पूरा वर्णन दिया गया था, ये हमें दिया गया था सी मोहिनीअट्टम के बारे में। ठीक है, फोर्टी थ्री देखते हैं। भारत में लू के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, लू की स्थिति तब मानी जाती है जब किसी स्थान का अधिकतम तापमान मैदानी क्षेत्रों के लिए तीस डिग्री सेल्सियस या उससे अधिक पहुंच जाता है। दूसरा, लू की स्थिति में तत्काल कार्रवाई करनी हेतु भारत मौसम विज्ञान विभाग की ओर से राज्यों के लिए नारंगी अलर्ट जारी किया जाता है। तो बताएं कौन सा सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक दो दोनों, डी ना तो एक ना तो दो। कि फोर्टी थ्री का डी सही है। हाल ही में भारत मौसम विज्ञान विभाग जो है आईएमडी ने दिल्ली के लिए नारंगी अलर्ट जारी किया था। गुणात्मक रूप से लू हीट वेव वायु के तापमान की एक अवस्था है जिसकी उपस्थिति मानव शरीर के लिए घातक हो जाती है। मतलब इतना तापमान कि जो मानव शरीर के लिए सही नहीं है। मात्रा मात्रात्मक रूप से इसे वास्तविक तापमान या समान तापमान से इसके विचलन के संदर्भ में किसी क्षेत्र में तापमान की सीमा के आधार पर परिभाषित किया जाता है। ठीक है, आ, मतलब कि कितना सामान्य तापमान से कितना विचलन हो रहा है, कितना ज़्यादा हो रहा है, ठीक है, के संदर्भ में किसी क्षेत्र के तापमान की सीमा के आधार पर परिभाषित किया जाता है। कुछ देशों में से तापमान और आर्द्रता के आधार पर या तापमान के चरम प्रतिशत के आधार पर ताप सूचकांक के रूप में परिभाषित किया जाता है। मतलब अलग अलग इसकी थोड़ी डेफिनेशन होती है देशों के हिसाब से, कहीं कहीं पे ह्यूमिडिटी भी देखते हैं। लू की स्थिति तब मानी जाती है जब किसी स्थान का अधिकतम तापमान मैदानी क्षेत्रों में चालीस डिग्री सेल्सियस उससे अधिक और पहाड़ी क्षेत्रों में तीस डिग्री सेल्सियस उससे अधिक पहुँच जाता है। लू जब कहते हैं जब मैदानी क्षेत्रों में फोर्टी डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा, ठीक है, और पहाड़ी क्षेत्रों में थर्टी डिग्री सेल्सियस उससे ज़्यादा हो जाता है तब। लू के लिए आवश्यक परिस्थितियाँ निम्नलिखित है। एक क्षेत्र में गर्म शुष्क वायु का परिवहन प्रसार, मतलब गर्म शुष्क वायु चलती है। गर्म शुष्क वायु का एक क्षेत्र और क्षेत्र में गर्म वायु के परिवहन के लिए एक उपयुक्त प्रवाह पद्धति होनी चाहिए। ऊपरी वायुमंडल में नमी की अनुपस्थिति होनी चाहिए क्योंकि नमी की उपस्थिति तापमान में वृद्धि को बाधित करती है। अगर नमी है तो वो तापमान की वृद्धि को बाधित करेगी, तो नमी नहीं होना चाहिए ऊपरी वायुमंडल में। आकाश स्वाभाविक रूप से बादल रहित होना चाहिए, आकाश में बादल नहीं होने चाहिए क्योंकि क्षेत्र में अधिकतम सूर्यताप की प्राप्ति के लिए, ठीक है। बादल होंगे तो क्या होगा, जो सूर्य की किरणें आएंगी वो वापस रिफ्लेक्ट हो जाएंगी, है ना, आकाश से, इसलिए बादल रहित होना चाहिए। क्षेत्र में बड़े आयाम वाले प्रतिचक्रवात का प्रभाव होना चाहिए, प्रतिचक्रवात का प्रभाव होना चाहिए। आमतौर पर लू की उत्पत्ति उत्तर पश्चिम भारत में होती है, उत्तर पश्चिम भारत में चलती है लू और धीरे धीरे इसका विस्तार पूर्व और दक्षिण की ओर होता है। हालांकि इसका विस्तार पश्चिम की ओर नहीं, नहीं होता है, ठीक है, पश्चिम की ओर नहीं होता है क्योंकि इस मौसम के दौरान प्रचलित पवनों की दिशा पश्चिम और उत्तर पश्चिम होती है। लेकिन कुछ अवसरों पर अनुकूल परिस्थितियों में किसी भी क्षेत्र में लू विकसित हो सकती है। आईएमडी मौसम की चेतावनी जारी करने के लिए चार रंगों को कूट का उपयोग करता है, ठीक है, चार रंगों का यूज़ करता है। हरा कोई कार्रवाई की आवश्यकता नहीं, हरा मतलब ठीक है। पीला मतलब निगरानी रखें, अपडेट रहें, पीला मतलब आपको निगरानी रखने की जरूरत है। नारंगी मतलब रेडी रहें, तैयार रहें। लाल मतलब कार्रवाई की आवश्यकता, रेड सबसे खतरनाक होता है तो रेड मतलब कार्रवाई की ज़रूरत है। तो फोर्टी थ्री का हमारा डी सही है, दोनों ही सही नहीं है कथन। अब फोर्टी फोर देखते हैं। गांधार और मथुरा कला शैली के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, मथुरा कला शैली में केवल बौद्ध धर्म से संबंधित विषयों पर ही मूर्तियों का निर्माण किया गया है। दूसरा, कुषाण साम्राज्य ने गांधार कला शैली के विकास में एक प्रमुख भूमिका निभाई थी। तीसरा, कुषाण शासक कनिष्क के बिना सिर वाली मूर्ति का निर्माण मथुरा में ही किया गया। तो कौन से सही है? ए केवल एक दो, बी केवल दो तीन, सी केवल एक तीन, डी एक दो तीन। फोर्टी फोर का हमारा बी सही है। देखिए कथन एक सही नहीं है। मथुरा में प्रारंभिक जैन तीर्थंकर और सम्राटों की मूर्तियाँ पाई गई है। तो मथुरा में जो जैन है उनकी मूर्ति भी बनाई गई, सिर्फ आ, मतलब जो बौद्ध थे उनकी नहीं बनाई गई अकेली। तो मथुरा से वैष्णव मुख्य रूप से विष्णु और उनके विभिन्न रूप और शैव मुख्य रूप से लिंग और मुखलिंग संप्रदायों से संबंधित मूर्तियाँ भी प्राप्त हुई हैं। तो वहाँ से वैष्णव, ठीक है, और शैव संप्रदायों से संबंधित मूर्तियाँ भी प्राप्त हुई हैं। लेकिन यहाँ बौद्ध मूर्तियाँ बड़ी संख्या में पाई गई हैं, लेकिन जो बौद्ध मूर्तियाँ हैं वो ज़्यादा संख्या में ली हैं। धातव है कि विष्णु और शिव की प्रतिमाएं उनके अस्त्र के साथ प्रस्तुत की गई हैं। देखिए, विष्णु और शिव की जो प्रतिमा है उनके अस्त्र, चक्र और त्रिशूल के साथ दिखाई गई हैं। दो सही है, कुषाण शासकों ने विभिन्न शैलियों और देशों में प्रति प्रशिक्षित राजमिस्त्री और अन्य कारीगरों को एक साथ लाने का काम किया। विशेष रूप से उत्तर पश्चिम सीमांत क्षेत्र के गांधार में भारतीय शिल्पकार यूनानी और रोमन शिल्पकारों के संपर्क में आया। गांधार कला शैली का विकास हुआ, ठीक है। तो कुषाणों के जो शासनकाल था उस समय गांधार शैली का विकास हुआ। इस शैली का पर ग्रीक रोमन प्रभाव परिलक्षित होता है। तो इस पर हमें ग्रीक रोमन प्रभाव दिखता है। गांधार कला का विस्तार कई क्षेत्रों में हुआ। इसने मथुरा, सारनाथ जैसे विभिन्न स्थानीय शैलियों को भी प्रभावित किया, ठीक है। मथुरा शैली में कई बुद्ध प्रतिमाओं का निर्माण किया गया, लेकिन इस शैली की ख्याति खड़ी मुद्रा में कनिष्क की बिना सिर वाली मूर्ति, कनिष्क का नाम इसके प्रचलित हिस्से पर खुदा हुआ है, इसके निचले हिस्से पर खुदा हुआ है के लिए भी है। तो लेकिन देखिए बहुत सारी मथुरा का शैली में बहुत सारी बुद्ध प्रतिमाएं बनी हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा ख्याति किसे है? जो कनिष्क की खड़ी मुद्रा में बिना सिर वाली जो मूर्ति है उसके कारण। जो कनिष्क नाम है उस पर खुदा हुआ है इसलिए पता है कनिष्क की है। तो फोर्टी फोर का हमारा बी सही है, केवल दो तीन सही है। फोर्टी फाइव देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राजवंश ने बादामी गुफाओं के निर्माण को संरक्षण प्रदान किया था? A Chalukya, B Vakataka, C Satavahana, D Rashtrakuta. तो बताना है। फोर्टी फाइव का हमारा ए सही है, बादामी पाँच सौ तैंतालीस से पाँच सौ अंठानवे ईस्वी, फाइव फोर्टी थ्री से फाइव नाइन्टी एट ईस्वी तक इस क्षेत्र पर शासन करने वाले प्रारंभिक चालुक्य वंश की राजधानी थी। बादामी जो थी वो चालुक्य वंश की राजधानी थी। वकाटक शासक के पतन के साथ चालुक्यों ने दक्कन में अपना शासन स्थापित किया। चालुक्य नरेश मंगलेश ने बादामी गुफाओं के निर्माण को संरक्षण प्रदान किया। तो जो चालुक्य नरेश था मंगलेश, ठीक है, नाम याद रखिए, उसने क्या है बादामी गुफाओं के निर्माण को संरक्षण प्रदान किया। वह चालुक्य नरेश पुलकेशिन प्रथम का छोटा पुत्र और कीर्तिवर्मन प्रथम का भाई था। जो पुलकेशिन फर्स्ट था उसका छोटा पुत्र था ये। गुफा संख्या चार के शिलालेख में फाइव सेवेंटी एट से फाइव सेवेंटी नाइन ईस्वी की तिथि का उल्लेख किया गया है, ठीक है। इसमें वर्णित किया गया है कि गुफा अत्यधिक आकर्षक बनी थी और ये विष्णु की प्रतिमा को समर्पित की गई थी, इसलिए ये गुफा विष्णु गुफा के नाम से प्रसिद्ध है। जो गुफा संख्या चार है उसमें लिखा है कि ये विष्णु की प्रतिमा को समर्पित थी, इसलिए इसे विष्णु गुफा के नाम से ये प्रसिद्ध है। फोर्टी फाइव का हमारा ए सही है, चालुक्य। फोर्टी सिक्स देखते हैं, नागर वास्तुकला एवं द्रविड़ वास्तुकला के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक द्रविड़ वास्तुकला का विमान एक सीढ़ीनुमा संरचना है, जबकि जबकि नागर शैली में विमान का आकार मोड़दार होता है। दूसरा, प्रवेश द्वार पर द्वारपाल द्वारिक का होना नागर वास्तुकला के मंदिरों की एक समान विशेषता है। तीसरा, द्रविड़ वास्तुकला में मुख्य मंदिर का गर्भगृह कभी-कभी सबसे छोटे शिखरों में से एक में स्थित होता है, क्योंकि यह मंदिर का सबसे पुराना भाग होता है। तो इनमें से कौन से सही है? ए केवल एक दो, बी केवल दो तीन, सी केवल एक तीन, डी एक दो तीन।
फोर्टी सिक्स का हमारा सी सही है, कथन एक सही है। मंदिर के गुंबद का रूप जिसे तमिलनाडु में विमान कहा जाता है, मुख्यतः एक सीढ़ीदार पिरामिड की तरह होता है, ठीक है। जो मंदिर के गुंबद के रूप में जिसे हम विमान कहते हैं तमिलनाडु में, ठीक है, वो क्या होता है, एक सीढ़ीदार पिरामिड की तरह होता है। यह उत्तर भारत के मंदिरों के मोड़दार शिखर के रूप में होने के बजाय ज्यामितीय रूप से ऊपर की ओर उठा होता है। देखिए, उत्तर भारत के मंदिर में मोड़दार शिखर होते हैं, लेकिन इसके बजाय कैसा होता है, ज्यामितीय रूप से ऊपर की ओर उठा होता है। दक्षिण भारतीय मंदिर में शिखर शब्द का प्रयोग मंदिर के शीर्ष पर स्थित मुकुट जैसे तत्व के लिए किया जाता है। जो दक्षिण भारतीय मंदिर है उसमें शिखर जो शब्द है उसका यूज़ करते हैं मंदिर के शीर्ष पर स्थित मुकुट जैसे तत्व के लिए, ठीक है। इसकी आकृति आमतौर पर एक छोटी स्तूपिका, एक अष्टभुजी गुंबद जैसी होती है। इसकी आकृति कैसे होती है, एक छोटी स्तूपिका या अष्टभुजी गुंबद जैसी होती है। यह उत्तर भारतीय मंदिरों में अमलक और कलश के समान है। दूसरा सही नहीं है, उत्तर भारतीय मंदिरों के गर्भगृह में प्रवेश द्वार के पास मिथुनों या गंगा यमुना नदी की प्रतिमाएं स्थित होती है, जबकि दक्षिण भारतीय मंदिरों में आमतौर पर भयानक द्वारपालों की प्रतिमाएं खड़ी की जाती हैं, ठीक है। जो गर्भगृह होता है, मतलब जब भगवान की मूर्ति रखते हैं, तो उत्तर भारत में उनके प्रवेश द्वार के पास गंगा यमुना नदी की प्रतिमाएं होती हैं और दक्षिण भारत में क्या होता है, द्वारपालों की प्रतिमाएं होती हैं जो मानव मंदिर की रखवाली कर रहे हों। द्रविड़ शैली के मंदिर में परिसर के भीतर एक बड़ा जलाशय और तालाब निर्मित होना सामान्य बात है। कथन तीन सही है। भारतीय दक्षिण भारत के सबसे पवित्र माने जाने वाले कुछ मंदिरों में मुख्य मंदिर जिसमें गर्भगृह स्थित होता है उसका गुंबद सबसे छोटा होता है। मतलब मुख्य मंदिर जिसमें गर्भगृह होता है, मतलब मंदिर की जो मूर्ति होती है उसका गुंबद सबसे छोटा होता है। इसका कारण यह है कि आमतौर पर मंदिर का सबसे पुराना भाग होता है, क्योंकि ये क्या है, मंदिर में सबसे पहले बना सबसे पुराना भाग है। समय के साथ जब मंदिर से जुड़े नगर की जनसंख्या आकार बढ़ गया तो मंदिर भी बड़ा हो गया, ठीक है। आकार बढ़ने से नगर का मंदिर भी बड़ा हुआ, उसके चारों नई चार दीवारी बनने की आवश्यकता हुई, उसके और चारों ओर चार दीवारी बनाई गई। इसकी ऊंचाई इसके पहले के मंदिर से अधिक है, उसका गोपुरम भी पहले वाले गोपुरम से ऊंचा है। उदाहरण के लिए यदि आप त्रिची आधुनिक तिरुचिरापल्ली में श्री रंगम मंदिर दर्शन करने जाए तो आप पाएंगे कि इसमें सात समकेंद्रित आयताकार अहाते चार दीवारी हैं, ठीक है, सात, और प्रत्येक चार दीवारी में एक गोपुरम बना है। सबसे बाहर की चार दीवारी सबसे नई है और सबसे बीच का गुंबद जिसमें गर्भगृह स्थित है वो सबसे पुराना है। बात समझ में आई? मतलब गर्भगृह का गुंबद छोटा होता है क्योंकि क्या है, वो सबसे पहले बना और बाद में मंदिर नगर बढ़ा तो चारों ओर दीवारें बनाई जाने लगी, ठीक है, फिर उनके शिखर भी बड़े बनाए गए। तो फोर्टी सिक्स का देखिए हमारा सी सही है, एक और तीन सही है, दूसरा सही नहीं है, ठीक है। अब देखते हैं फोर्टी सेवन, निम्नलिखित शास्त्रीय संस्कृत साहित्य को उसकी संरचना के कालानुक्रम में सर निम्नलिखित शास्त्रीय संस्कृत साहित्य को उनकी रचना के कालानुक्रम में सर्वप्रथम से प्रारंभ करते हुए व्यवस्थित कीजिए। एक नाट्यशास्त्र, दूसरा गीत गोविंद, तीसरा मृच्छकटिकम, चौथा उत्तररामचरितम, ठीक है। तो बताना है कौन सा इसका कूट सही है। ए ए एक तीन दो चार, एक तीन चार दो, बी चार तीन दो एक, सी तीन एक चार दो, डी दो चार तीन एक, बताना है इनका।
देखिए फोर्टी सेवन का हमारा ए सही है, भरत प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व से प्रथम शताब्दी ईस्वी द्वारा रचित नाटक की प्रथम ग्रंथ नाट्यशास्त्र में द्वारा रचित नाटक की प्रथम ग्रंथ नाट्यशास्त्र में अभिनय, नाट्यशाला, मुद्राओं, रसों, मंच संचालन के बारे में सभी नियम और प्रदर्शन वर्णित किए गए हैं। ठीक है, तो नाट्यशास्त्र लिखा है भरत द्वारा रचित है। ठीक है, प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व से प्रथम शताब्दी ईस्वी में इसमें को लिखा गया है। इसमें क्या है, अभिनय, नाट्यशास्त्र, मुद्राएं सब हैं। शूद्रक द्वारा रचित, ठीक है, दो सौ अड़तालीस ईस्वी में जो उन्हें द्वारा रचित मृच्छकटिकम, चिकनी मिट्टी का ठेला, ठीक है, इसका मतलब हुआ मृच्छकटिकम मतलब चिकनी मिट्टी का ठेला, एक असाधारण नाटक प्रस्तुत करता है। तो शूद्रक ने लिखा है मृच्छकटिकम, ठीक है, तो ये जो हमारा नाट्यशास्त्र उसके बाद लिखा गया मृच्छकटिकम 248 ईस्वी में लिखा गया, ठीक है, ये नाटक है। इसमें निष्ठुर सत्यता के पुष्ट के पुट देखने को मिलते हैं। इसमें इसके पात्र समाज के सभी स्तरों से लिए गए हैं, जिसके चोर और जुआरी, दुर्जन और आलसी व्यक्ति, वैश्या, उनके सहयोगी, पुलिस के सिपाही, भिक्षुक, राजनीतिक इसमें शामिल हैं। खंड तीन में डकैती का एक रुचि का वर्णन किया गया है, जिसमें चोरी को एक नियमित कला माना जाता है। एक राजनीतिक क्रांति के साथ दो प्रेमियों के निजी प्रेम संबंध को परस्पर जोड़ने से नाटक में एक नवीन आकर्षण आ जाता है। ठीक है, तो इसमें क्या है, सबके बारे में उस टाइम के जो लोग रहे होंगे उनको इसमें दर्शाया गया है, मतलब समाज की सत्यता वगैरह इसमें दिखाई गई है। एक अन्य महान नाटककार भवभूति सात सौ ईस्वी अपने नाटक उत्तर रामचरित राम के जीवन का उत्तरार्ध के लिए प्रसिद्ध है। तो भवभूति ने लिखी है उत्तर रामचरित, ठीक है, राम के जीवन का उत्तरार्ध। इसमें अत्यधिक गहन प्रेम का अंतिम नाटक भी शामिल है। इस ये अपने आलोचकों को यह कहकर प्रत्यक्ष रूप से फटकारने के लिए भी जाने जाते हैं कि मेरी कृति आपके लिए नहीं है और यह कि एक सदृश आत्मा निश्चय ही जन्म लेगी, समय की कोई सीमा नहीं और पृथ्वी व्यापक है। ठीक है, जयदेव बारहवीं शताब्दी ईस्वी में संस्कृत काव्य का अंतिम महान साहित्यकार था। जयदेव ने कृष्ण और राधा के प्रेम के प्रत्येक चरण अर्थात उत्कंठा, ईर्ष्या, आशा, निराशा, क्रोध, समाधान, उपभोग का नयनाभिराम गीतात्मक भाषा में वर्णन करने के लिए गीतात्मक काव्य गीत गोविंद गोविंद की प्रशंसा में गीत की रचना की है। जयदेव ने गीत गोविंद लिखी बारहवीं शताब्दी में। ये गीत प्रकृति के सौंदर्य का वर्णन करते हैं, जो मानव प्रेम का वर्णन करने के लिए एक महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन करते हैं। तो सबसे पहले आएगी हमारी नाट्यशास्त्र, फिर आएगी हमारी मृच्छकटिकम, फिर आएगी हमारी उत्तर रामचरित और लास्ट में गीत गोविंद। ठीक है, ये इनका समय काल रहा। तो फोर्टी सेवन का हमारा ए सही रहा, एक तीन चार दो, ठीक है, नाट्यशास्त्र, मृच्छकटिकम, उत्तर रामचरित और फिर गीत गोविंद आएगा।
फोर्टी एट बताना है, मूक नायक और बहिष्कृत भारत नामक समाचार पर शुरू किए गए थे। ए लाला लाजपत राय द्वारा, बी वी डी सावरकर द्वारा, सी बी आर अंबेडकर द्वारा, डी भगत सिंह द्वारा। तो बताना है। फोर्टी एट का हमारा सी सही है। हाल ही में बी आर अंबेडकर की जयंती मनाई गई। उन्होंने अपने समर्थकों को संगठित करने, उन्हें जागरूक करने के लिए बहिष्कृत हितकारिणी सभा, स्वतंत्र मजदूर दल और बाद में अखिल भारतीय अनुसूचित जाति महासंघ जैसे संगठनों की स्थापना की। तो बी आर अंबेडकर का याद रखिए कि उन्होंने बहिष्कृत हितकारिणी सभा, स्वतंत्र मजदूर दल और अखिल भारतीय अनुसूचित जाति महासंघ की स्थापना की थी। इन्होंने मंदिर प्रवेश के लिए कई बार सत्याग्रह किया, अस्पृश्यों को संगठित किया, कई शैक्षणिक संस्थाओं की स्थापना की। साथ ही उन्होंने मूक नायक, बहिष्कृत भारत और जनता जैसे समाचार पत्रों के माध्यम से अपने विचारों का प्रचार प्रसार किया। ठीक है, तो उन्होंने मूक नायक, बहिष्कृत भारत और जनता जैसे समाचार पत्र लिखे। ठीक है, तो ये ध्यान रखिए। अस्पृश्यों के हितों के संरक्षण के लिए उन्होंने लंदन में गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया। वे संविधान निर्माण के लिए बनाई गई प्रारूप समिति के अध्यक्ष बने और भारतीय संविधान के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। ठीक है, तो वो प्रारूप समिति के अध्यक्ष भी थे। वे वर्ष 1951 तक भारत के विधि मंत्री भी रहे। वर्ष 1935 में ही अंबेडकर हिंदू धर्म के परित्याग के लिए विचार कर रहे थे। अतः वर्ष 1956 में उन्होंने बौद्ध धर्म अंगीकार कर लिया और अपने समर्थकों से भी बौद्ध धर्म अंगीकार करने की अपील की। उन्होंने अनुभव किया कि हिंदू रहते हुए अस्पृश्यता का उन्मूलन और अस्पृश्यों का आध्यात्मिक उत्थान संभव नहीं होगा, इसलिए उन्होंने बौद्ध धर्म को अंगीकार कर लिया। तो हिंदू धर्म में उन्होंने छुआछूत जो जैसी चीज़ें देखकर बौद्ध धर्म अपनाया। अंबेडकर एक राजनेता और समाज सुधारक भी नहीं, सुधारक ही नहीं बल्कि एक विद्वान और विचारक भी थे। इन्होंने विभिन्न सामाजिक और राजनीतिक विषयों का व्यापक पैमाने पर पर व्यापक पैमाने पर लिखा। जातियों का विनाश, शूद्र कौन थे, अस्पृश्य और बुद्ध और उनका धर्म उनकी महत्वपूर्ण कृतियाँ थी। तो जैसे जातियों का विनाश, शूद्र कौन थे, अस्पृश्य और बुद्ध और उनका धर्म जैसी कई कृतियाँ उनकी रचना है। तो आप ये सारा जो जो है उनसे रिलेटेड वो ध्यान रखिए। फोर्टी एट का हमारा सी सही है। फोर्टी नाइन देखते हैं। बाबर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही नहीं है पूछा है। ए उसने अपना वृत्तांत तुर्की भाषा में लिखा था। बी उसने बीरा के दुर्ग झेलम नदी के तट पर अधिकार करने के लिए पहली बार बारूद का प्रयोग किया था। सी वह एकमात्र मुगल बादशाह है जिसने अपनी आत्मकथा स्वयं लिखी थी। डी उसने खानका के युद्ध में राणा सांगा को पराजित किया था। तो बताना है कौन सा सही नहीं है। फोर्टी नाइन का हमारा सी सही है। बाबर ने फारसी तथा अरबी भाषा का गहनता से अध्ययन किया था और उसे तुर्की भाषा के दो प्रसिद्ध लेखकों में से एक माना जाता है। तुर्की भाषा उसकी मातृभाषा थी। उसने प्रसिद्ध वृत्तांत तुजू के बाबरी को तुर्की भाषा में रचित विश्व साहित्य के उत्कृष्ट ग्रंथों में से एक माना जाता है। तो उसने तुजू के बाबरी तुर्की भाषा में लिखी थी। उसकी अन्य रचनाओं में मसनवी और एक प्रसिद्ध सूफी कृति का तुर्की भाषा में अनुवाद शामिल है। ठीक है, तो उसने मसनवी लिखी थी और एक जो सूफी कृति थी उसका तुर्की भाषा में अनुवाद किया था। बाबर एकमात्र ऐसे मुगल बादशाह नहीं है जिन्होंने अपनी आत्मकथा लिखी। मुगल बादशाह जहांगीर द्वारा भी अपनी आत्मकथा तुजू के जहांगीरी की फारसी भाषा में रचना की थी।
ठीक है, तो वो अकेला नहीं है जिनने अपनी आत्मकथा लिखी, जो जहांगीर था उसने भी तुजुक जहांगीरी लिखी थी फारसी में। एक कट्टरपंथी सुन्नी बाबर धर्मांध नहीं था, ना ही धार्मिक उलेमाओं के नियंत्रण में था। ऐसे समय में जब ईरान और तुरान में शियाओं और सुन्नियों के बीच कटु सांप्रदायिक संघर्ष चल रहा था, उसका दरबार धार्मिक और सांप्रदायिक संघर्षों से मुक्त था। ठीक है, तो ये चीज़ थी कि वो धर्मांध नहीं था, मतलब धार्मिक और सांप्रदायिक संघर्ष नहीं चलते थे उसके दरबार में। यद्यपि भारत के लोग बारूद से परिचित थे, लेकिन बाबर के आगमन के साथ उत्तर भारत में तोपखानों के लिए इसका उपयोग आम हो गया। पहली बार वर्ष 1520 से 21 ईस्वी, 1520 से इक्कीस ईस्वी में भीरा के दुर्ग हिंदुस्तान का प्रवेश द्वार पर अपने आक्रमण में इसका उपयोग किया था। तो मतलब जानते थे भारतीय बारूद के बारे में, लेकिन उस बाबर के बाद क्या है, तोपखानों के लिए इसका उपयोग ज़्यादा होने लगा। सबसे पहले 1520-21 ईस्वी में भीरा के दुर्ग जो है, जिसे बोलते हैं हिंदुस्तान का प्रवेश द्वार, उस पर अपने आक्रमण में इसने इसका यूज़ किया था। यद्यपि उसका शासनकाल निरंतर युद्धों का काल था, लेकिन इस काल में मंदिर ध्वस्त किए जाने के कुछ ही उदाहरण मिलते हैं। इस इस बात का कोई प्रमाण नहीं मिलता है कि संभव और अयोध्या में स्थानीय सूबेदारों द्वारा बनाई गई मस्जिदों का निर्माण वहाँ के हिंदू मंदिरों को तोड़कर किया गया था। संभवतः उसने केवल मौजूदा मस्जिदों की मरम्मत की और बाबर के सम्मान में एक शिलालेख लगाया। खानका का युद्ध जो हुआ था 1527, ठीक है, 1527, पानीपत के युद्ध के पश्चात मेवाड़ के राणा सांगा और मुगल बादशाह बाबर के बीच लड़ा गया। जो खानका का युद्ध था, ठीक है, वो मेवाड़ के जो राणा सांगा थे और बाबर के बीच लड़ा गया। इस युद्ध में राणा सांगा की पराजय हुई, वो हार गए। खानवा के युद्ध ने दिल्ली आगरा क्षेत्र में बाबर की स्थिति सुदृढ़ की। बाबर ने आगरा के पूर्व में ग्वालियर, धौलपुर आदि अनेक दुर्गों को जीतकर अपनी स्थिति को अधिक सुदृढ़ किया। उसने हसन खान मेवाती से अलवर के बड़े भाग को भी छीन लिया था। तो 49 का सी सही है, मतलब उन्होंने पूछा था कौन सा सही नहीं है, तो सी गलत रहा, बाकी सारे सही थे। ठीक है, अब 50 देखते हैं। हाल ही में वैश्विक सुरक्षा पहल को निम्नलिखित में से किस देश ने प्रस्तावित किया? A Australia, B Bharat, C चीन, डी रूस। तो बताना है। तो देखिए इसका सी सही है 50 का। हाल ही में चीन में बोआओ फोरम आयोजित किया गया। चीन में आयोजित हुआ बोआओ फोरम, इसमें चीन ने एक वैश्विक सुरक्षा पहल का प्रस्ताव प्रस्तुत किया। तो चीन ने एक वैश्विक पहल, वैश्विक सुरक्षा पहल का इसमें प्रस्ताव दिया। ठीक है, इस प्रस्ताव में अधिपत्यवाद, ठीक है, शक्ति की राजनीति, पावर पॉलिटिक्स और गुटों के टकराव, ब्लॉक कन्फ्रंटेशन के विरुद्ध चेतावनी दी गई। जैसे देखिए क्वाड बन रहा है, ये सारी चीज़ें बन रही हैं, तो इसके खिलाफ उसने चेतावनी दी। ठीक है, जो चल रहा है शक्ति की राजनीति, गुटों का टकराव, अधिपत्यवाद, इसके विरुद्ध। चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग द्वारा प्रस्तुत की गई नई वैश्विक सुरक्षा पहल अमेरिकी इंडो पैसिफिक रणनीति और क्वाड भारत अमेरिका ऑस्ट्रेलिया जापान समूह के प्रत्युत्तर में प्रस्तुत की गई। तो इसे शी जिनपिंग ने जो जैसे अमेरिकी इंडो पैसिफिक रणनीति, ठीक है, और जो क्वाड है उसके आंसर में इसको प्रस्तुत किया, वैश्विक सुरक्षा पहल। 50 का हमारा सी सही है। अब देखेंगे हम क्वेश्चन 51।
नंबर फिफ्टी वन, महाबलीपुरम में स्थित तट मंदिर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे राजराज चोल द्वारा निर्मित करवाया गया था। दूसरा, यह केवल भगवान शिव को समर्पित है। तो बताना है कौन सा सही है, केवल एक, केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक ना तो दो। तो फिफ्टी वन का हमारा डी सही है। देखिए, नरसिंह वर्मन प्रथम जिस जिसे मामल्ल भी कहा जाता था, 640 ईस्वी के आसपास पल्लव राजगद्दी पर बैठा। उसके बारे में प्रसिद्ध है कि उसने पुलकेशिन द्वितीय को हराकर उसके हाथों अपने पिता को मिली हार का बदला लिया। ठीक है, तो जो नरसिंह वर्मन प्रथम था, जिसे मामल भी बोलते थे, वो पल्लव राजगद्दी पर बैठा था। ठीक है, उसने पुलकेशिन द्वितीय को हराया था और महाबलीपुरम में अनेक भवनों के निर्माण का कार्य प्रारंभ किया। संभवतः इसलिए महाबलीपुरम को उसके नाम का अनुकरण करते हुए मामलपुरम कहा गया। ठीक है, उसने क्या किया, जो महाबलीपुरम है वहाँ पर अनेक बहुत सारे भवनों का निर्माण कराया, इसलिए जो महाबलीपुरम है उसको मामलपुरम भी कहते हैं। महाबलीपुरम के तट मंदिर का निर्माण बाद में संभवतः नरसिंह वर्मन द्वितीय, ठीक है, जो नरसिंह वर्मन द्वितीय था सात सौ से सात सौ अट्ठाईस ईस्वी, जिसे राज सिंह भी कहा जाता है, के द्वारा करवाया गया। तो जो महाबलीपुरम का तट मंदिर था उसका निर्माण नरसिंह वर्मन द्वितीय जो था उसे राज सिंह कहते थे, उसके द्वारा करवाया गया। इस मंदिर का मुख समुद्र की ओर करके इसे पूर्वाभिमुख बना दिया गया। ठीक है, तो इसका मुख समुद्र की ओर है, परंतु परंतु यदि आप इसे गौर से देखें तो पाएंगे कि इस मंदिर में वास्तव में तीन देवालय हैं, जिसमें से दो शिव के हैं। उनमें से एक पूर्वाभिमुख और दूसरा पश्चिमा पश्चिमाभिमुख है और उन दोनों के बीच अनंत शयनम रूप से विष्णु का मंदिर है। तो वहाँ विष्णु का भी मंदिर है। यह असामान्य एक असामान्य पहलू है क्योंकि मंदिरों में सामान्यतः एक ही मुख्य देवालय होता है और पूजा के तीन स्थान नहीं होते हैं। ठीक है, तो ये एक तरीके का अपवाद हो गया। इससे यह ज्ञात होता है कि मंदिर की मूल योजना संभवतः इस रूप में नहीं थी और कालांतर में परवर्ती संरक्षकों ने मूल देवालय के साथ अन्य देवालयों को भी जोड़ दिया था। ठीक है, तो जो बाद के बाद के जो संरक्षक थे उन्होंने जोड़ा था इसको। मंदिर के हाथे में कई जलाशय हैं, एक आरंभिक गोपुरम और कई अन्य प्रतिमाएं होने के साक्ष्य मिलते हैं। मंदिर की दीवारों पर शिव के वाहन नंदी बैल की भी प्रतिमाएं निर्मित है। इसके अतिरिक्त निचली दीवारों पर अन्य अनेक आकृतियां बनी हुई हैं, लेकिन वे सदियों तक समुद्र के नमकीन जल से युक्त वायु के कटाव के कारण गंभीर रूप से विकृत हो गई है। तो फिफ्टी वन का हमारा डी सही है, मतलब एक और दो दोनों ही सही नहीं थे। फिफ्टी टू देखते हैं, गुप्त काल के दौरान प्रचलित सामाजिक परिस्थितियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? एक, सभी जातियों की महिलाओं को कार्य करने के लिए अधिकार से वंचित कर दिया गया था और यहाँ तक कि उन्हें शूद्रों के समान माना जाता था। दूसरा, अछूतों को धार्मिक महाकाव्यों पुराणों के पाठ सुनने की अनुमति नहीं थी। सी, सती प्रथा प्रचलित थी तथा विधवाओं को पुनर्विवाह की अनुमति नहीं थी। डी, भूमि अनुदान की प्रक्रिया के माध्यम से कई जनजाति लोगों को ब्राह्मणवादी समाज में आत्मसात करने के साथ जातियों की संख्या में वृद्धि हुई थी।
तो 52 का हमारा डी सही है। गुप्त काल के दौरान जो सामाजिक विकास हुआ, ब्राह्मणों को बड़े पैमाने पर भूमि अनुदान मिलना इस बात का द्योतक है कि ब्राह्मणों की श्रेष्ठता गुप्त काल में मजबूत हुई। ब्राह्मण गुप्त वंशियों को क्षत्रिय मानने लगे, जबकि ये मूलतः वैश्य थे। ब्राह्मणों ने गुप्त राजाओं को देवताओं के गुणों से अलंकृत रूप से चित्रित किया, ठीक है। ब्राह्मणों को इसमें क्या है, बड़े पैमाने पे गुप्त काल में उनको भूमि अनुदान मिला। इससे पता चलता है कि उनकी श्रेष्ठता मतलब मजबूत हुई, ठीक है। और ब्राह्मण गुप्त वंशियों को क्षत्रिय मानने लगे, ठीक है। जो ब्राह्मण थे वो गुप्त वंश के जो थे उनको क्षत्रिय मानने लगे, जबकि वो वैश्य थे। इससे गुप्त राजाओं की छवि धर्मशास्त्र सम्मत हो गई, ठीक है। और वे ब्राह्मणवादी व्यवस्था के प्रथम परम प्रतिपालक हो गए। भारी संख्या में मिले भूमि अनुदानों के फलस्वरूप ब्राह्मणों ने अत्यधिक धन संचय किया, ठीक है। तो उनको खूब सारा भूमि अनुदान मिला ब्राह्मणों को, तो उन्होंने खूब सारा धन संचय किया। साथ ही ब्राह्मणों ने ये बहुत से विशेषाधिकार अर्जित किए जो लगभग पाँचवीं सदी में रचित नारद स्मृति, नारद के कानून की पुस्तक में सूचीबद्ध किए गए हैं। तो उनको बहुत सारे विशेषाधिकार भी मिले। वर्ण अनगणित, जो वर्ण थे वो अनगणित जातियों उपजातियों में बढ़ गए, बहुत सारी जातियाँ उपजातियाँ हुई। इसके दो कारण थे, भारी संख्या में विदेशियों से आए लोग भारतीय समाज में घुल विदेशियों के प्रत्येक समूह को एक प्रकार की जाति माना जाने लगा। मतलब जितने भी <coughs> सॉरी जितने भी बाहर से लोग आए विदेशी, वो घुल मिल गए, तो उनको एक प्रत्येक समूह को एक प्रकार की जाति माने लगा, माना जाने लगा। चूँकि विदेशी लोग विजेता के रूप में आए, इसलिए समाज में उन्हें क्षत्रिय का स्थान मिला, मतलब वो जीतते थे तो उनको क्षत्रिय का स्थान मिला। हूण लोग पाँचवीं सदी के अंतिम वर्षों में आए, अंततः राजपूतों के छत्तीस कुलों में से एक कुल के मान लिए गए। तो जो हूण थे, ठीक है, वो उनको भी क्या है, राजपूत के जो छत्तीस कुल थे उनमें से एक कुल मान लिया गया। वर्तमान में भी कुछ राजपूत हूण की उपाधि धारण करते हैं। जातियों की संख्या बढ़ने का दूसरा कारण ग्राम अनुदान की प्रक्रियाएं बहुत से जनजातीय लोगों का ब्राह्मण समाज में सम्मिलित हो जाना था। इसका देखो, एक तो जो विदेशी आए थे उनके कारण जातियाँ बढ़ी, दूसरा कारण था ग्राम मतलब अनुदान की प्रक्रिया, ठीक है, जिससे क्या हुआ, बहुत से जनजातीय लोगों का ब्राह्मण समाज में सम्मिलित हो जाना। तो जो जनजाति लोग थे वो ब्राह्मण समाज में सम्मिलित हो गए। इस काल में शूद्रों की स्थिति में सुधार हुआ। अब उन्हें रामायण, महाभारत और पुराण को सुनने का अधिकार मिल गया। तो जो शूद्र थे उनकी स्थिति में गुप्त काल में सुधार हुआ था, उन्हें रामायण, महाभारत और पुराण सुनने का अधिकार मिला। महाकाव्यों और पुराण पुराणों ने क्षत्रिय परंपरा का प्रतिनिधित्व किया। इस इनके इनके मिथकों और किंवदंतियों ने सामाजिक व्यवस्था के प्रति निष्ठा अर्जित की। शूद्र अब कृष्ण नामक देवता की पूजा कर सकते थे। तो जो शूद्र थे वो कृष्ण देवता की पूजा करते थे, कर सकते थे। उन्हें कुछ गृह संस्कारों या घरेलू अनुष्ठानों का भी अधिकार प्राप्त हुआ। इन कर्मों से पुरोहित को अनिवार्यतः दक्षिणा प्राप्त होती थी। तो जो पुरोहित थे उन्हें भी दक्षिणा प्राप्त होती थी। ये समझा जा, जा सकता है कि वे सभी शूद्रकों की आर्थिक स्थिति में सुधार के ही परिणाम थे, ठीक है। जैसे देखिए पैसा आया तो उनकी स्थिति सुधरने लगी। सातवीं सदी से उनकी पहचान मुख्यतः कृषकों के रूप में होने लगी, ठीक है। मतलब कि ऐसा ऊंच नीच वाला नहीं, पैसा है तो <laughs> सबकी स्थिति सुधर जाएगी। सातवीं सदी से उनकी पहचान मुख्यतः कृषकों के रूप में होने लगी, ठीक है। तो फिर वो मेनली खेती करने लगे। उनकी पूर्वकाल में उनका चित्रण केवल उनके ऊपर के तीन वर्णों के लिए कार्य करने वाले सेवक, दास और खेतिहर मजदूरों के रूप में होता था। पहले उनका वर्णन होता था कि जो तीन ऊपर के वर्ण थे उनके सेवक, दास और खेतिहर मजदूर के रूप में। हालांकि इस काल में अछूतों की संख्या में वृद्धि हुई, विशेषकर चंडालों की संख्या में। लेकिन जो आ, आ, मतलब ये वर्ड्स बोलना अच्छे नहीं लगते मुझे, लेकिन इस काल में क्या है, कुछ जो अछूत थे उनकी संख्या में वृद्धि हुई, जैसे चांडालों की संख्या में। पाँचवीं शताब्दी ईसा पूर्व में चांडाल समाज का भाग बन गए, ठीक है। लेकिन पाँचवीं शताब्दी ईसा पूर्व में जो चांडाल थे वो समाज का भाग बन गए। गुप्त काल में शूद्रों की भांति स्त्रियों को भी रामायण, महाभारत और पुराण सुनने का अधिकार प्राप्त हुआ। तो जो गुप्त काल है उसमें क्या है, शूद्रों की जैसे स्त्रियों स्त्रियों की भी दशा बहुत ही बेकार रही है, तो उनको भी क्या है, रामायण, महाभारत, पुराण सुनने का अधिकार प्राप्त हुआ। उनके लिए कृष्ण के पूजन की अनुमति दी गई। हालांकि गुप्तकाल से पूर्व गुप्तकाल में भी उच्च वर्णों की स्त्रियों को स्वतंत्र जीवन निर्वाह का साधन प्राप्त नहीं था। मतलब जो उच्च वर्ण की महिलाएं थी उनको भी स्वतंत्र जीवन निर्वाह नहीं कर सकती थी। निचले दो वर्णों की स्त्रियां अपने जीवन यापन के लिए अर्जन कर सकती थी, लेकिन जो निचले वर्ण थे उनकी, निचले दो वर्ण थे उनकी स्त्रियां अपने जीवन यापन के लिए काम कर सकती थी। इतने से ही उन्हें काफ़ी स्वतंत्रता मिल गई, पर उच्च वर्णों की स्त्रियाँ इस स्वतंत्रता से वंचित थीं। जो उच्च वर्ण की स्त्रियाँ थी वो ये काम नहीं कर सकती थी, ठीक है, जीवन यापन के लिए अर्जन नहीं कर सकती थी। पति की मृत्यु के उपरांत उनकी पत्नी का पति की चिता में आत्मदाह करने का पहला अभिलेखीय उदाहरण गुप्त काल के दौरान पाँच सौ दस ईस्वी में मिलता है। तो जो सती प्रथा थी उसका पहला उदाहरण हमें पाँच सौ दस ईस्वी में मिलता है। फिर भी गुप्तोत्तर काल में कुछ स्मृतियों में कहा गया कि यदि पति खो जाए, मर जाए, नपुंसक हो जाए, संन्यास ले लिए, समाज धर्म से बहिष्कृत हो जाए तो स्त्री पुनर्विवाह कर सकती है, ठीक है, ये लिखा है कुछ स्मृतियों में। उच्च वर्णों की विधवाओं को पुनर्विवाह करने की अनुमति नहीं थी, किंतु शूद्रों में विवाह पुनर्विवाह प्रचलित था। जो शूद्र थे वो विधवा पुनर्विवाह कर सकते थे। फिफ्टी टू का हमारा डी सही है। फिफ्टी थ्री देखते हैं। वर्ष एटीन सिक्सटी सेवन और सिक्सटी एट में भारत में शैल चित्रों की सर्वप्रथम खोज निम्नलिखित में से किस पुरातत्वविद ने की थी? A Archibald Carlile, B B S Wakankar, C John Cockburn, D G W Anderson. बताइए। फिफ्टी थ्री का हमारा ए सही है। परा प्रागैतिहासिक चित्रकारियाँ विश्व के अनेक भागों में पाई गई हैं। वास्तव थोड़ा सा यहाँ पर लिखा हुआ गलत सा है तो सॉरी कुछ गलत हो जाए तो। आ, ये नहीं जानते आ, ये नहीं जानते कि पूर्व पुरापाषाण युग आ, के, एक सेकेंड चलिए देखते हैं। देखिए परा परा देखिए प्राग ऐतिहासिक होगा, यहाँ पे थोड़ा सा गलत लिखा है, फिर भी मैं आपको सही बताने की कोशिश करूँगी। प्रागैतिहासिक चित्रकारियाँ विश्व के अनेक जो है भागों में पाई गई हैं। वास्तव में ये नहीं जानते, हम वास्तव में ये नहीं जानते कि पूर्व पुरापाषाण युग में मनुष्यों ने क्या कभी कोई कला का निर्माण किया था, ठीक है।
लेकिन हमें ये ज्ञात होता है कि उत्तर पुरापाषाण काल जो अपर पैलियोलिथिक टाइम था तक आते आते मनुष्यों ने कलात्मक क्रियाकलापों में उनकी कलात्मक क्रियाकलापों में भारी वृद्धि हुई हो गई थी, ठीक है। दुनिया भर के इस भर में इस काल में ऐसी अनेक गुफाएँ पाई गई हैं जिनकी दीवारों पर पशुओं के सुंदर चित्र से भरी पड़ी हैं। जो दीवारें हैं वो पशुओं के सुंदर चित्रों से भरी पड़ी हैं, जिनका उन गुफाओं में रहने वाले लोग शिकार किया करते थे, ठीक है। ठीक है, तो जो गुफाओं में रहने वाले लोग थे वो उन पशुओं का शिकार करते थे। उनके चित्रों की विषय वस्तु उनके चित्र की विषय विषय वस्तु जो मानव आकृतियाँ, मानवीय गतिविधियाँ, पशुओं के प्रतीक चिन्ह थे, ठीक है। भारत में अब तक पाए गए प्राचीनतम चित्र उत्तर पुरापाषाण काल से संबंधित। तो भारत में जो हमें मिले हैं वो उत्तर पुरापाषाण काल से रिलेटेड हैं। भारत में शैल चित्रों की सर्वप्रथम खोज वर्ष eighteen sixty seven sixty eight में पुरातात्विक जो है आर्किबोल्ड कार्लाइल ने की थी, ठीक है। कॉकबर्न, एंडरसन, घोष पहले पुरातात्विक थे जिन्होंने भारतीय उपमहाद्वीप में ऐसे अनेक स्थल खोजे थे। आर्किबोल्ड कार्लाइल ने 1867 और 1868 के उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर के सो जो सुहा सुहागी घाट है, सुगाही घाट, ठीक है, में चित्र शैलों की खोज की। 1881 में थोड़ा सा ये बहुत ही ज़्यादा ख़राब लिखा हुआ है, चलिए जितना समझ में मुझे आ रहा है मैं पढ़ देती हूँ। 1881 में कॉकबर्न ने मिर्ज़ापुर के क्षेत्र में केन नदी की घाटी में गेंडे के जीवाश्म अस्थियों के साथ साथ रोप गांव के निकट एक आश्रय स्थल की मतलब वाले एक गेंडे के शिकार का चित्र लिया था, ठीक है। एक एफ फॉसेट ने केरल के कोझिकोड जिले में एडकल की गुफा में शैलकृत नक्काशी की सर्वप्रथम खोज की। इसके कुछ वर्षों के बाद ए सिलबार्ड सिल्वा सिल्वराड ने बारह जिले में शैल चित्रों का एक सचित्र विवरण प्रकाशित किया। सी डब्ल्यू एंडरसन ने आ, कौन से प्रदेश के पता नहीं, रायगढ़ जिले में सिंघलपुर के एक चित्र आश्रय स्थल की खोज की। सॉरी ये बहुत ही ख़राब लिखा हुआ है, ठीक है, देखेंगे हम इसको दोबारा, क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। तो 53 का आंसर तो हमारा ए है, ठीक है। 54 देखते हैं। कठपुतली की कुंढेई शैली के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, ये पश्चिम बंगाल राज्य से संबंधित है। दूसरा, इसमें कठपुतलियाँ हल्की लकड़ी की बनी होती है और तथा इनके पैर नहीं होते। तो कौन सा सही है? एक दो, एक दो दोनों, ना तो एक ना तो दो। 54 का हमारा बी सही है। देखिए उड़ीसा की धागा कुट धागा पुतलियों को कुंढेई के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो उड़ीसा की होती है ये ये कठपुतलियाँ हल्की लकड़ी से बनी होती है, उनके पैर नहीं होते, ठीक है। ये पुछल्ला लहंगा पहने होती हैं। इन पुतलियों में अनेक जोड़े होते हैं, इसी कारण का संचालन सरल होता है। पुतली संचालन साधारणतः एक लकड़ी के तिकोने फ्रेम को पकड़े रहता है जिस पर संचालन करने के लिए धागे बंधे होते हैं, ठीक है। परंपरागत यात्रा नाटक के अभिनेताओं की भांति कुंढेई भी एक विशिष्ट की एक विशिष्ट वेशभूषा होती है। इसके लिए क्षेत्र की प्रसिद्ध धुनों से ही संगीत लिया जाता है। कभी कभी इस पर ओडिसी नृत्य के संगीत का गहरा प्रभाव प्रदर्शित होता है। फिफ्टी फोर का हमारा बी सही है, ए सही नहीं है। ये कहाँ की है? उड़ीसा की है। देखिए ये पहले भी हमने पढ़ा था, अगर आप ध्यान से पढ़ रहे होंगे तो आपको ये याद होगा। फिफ्टी फाइव देखते हैं, एक आईएएस अधिकारी के त्यागपत्र के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, किसी राज्य कैडर में सेवारत एक अधिकारी को अपना त्यागपत्र राज्य के राज्यपाल को प्रस्तुत करना होता है। दूसरा, सेवा से त्यागपत्र देना सरकार की स्वैच्छिक सेवानिवृत्त योजना वीआरएस को स्वीकार करने से पूर्णतः भिन्न है। तीसरा, केंद्र सरकार किसी अधिकारी को जनहित में अपना त्यागपत्र वापस लेने की अनुमति दे सकती है। तो इनमें से कौन सा सही है? ए केवल एक दो, बी केवल दो तीन, सी केवल एक तीन, डी एक दो तीन। फिफ्टी फाइव का बी सही है। हाल ही में भारतीय प्रशासनिक सेवा आईएएस के अधिकारी शाह फैसल, जिन्होंने वर्ष दो हज़ार उन्नीस में कश्मीर में होने वाली निरंतर हत्याओं के विरोध में सेवा से त्यागपत्र दे दिया था, को पुनर्नियुक्त किया गया है। त्यागपत्र किसी अधिकारी द्वारा अपने पद को तत्काल या भविष्य में एक निर्दिष्ट स्थिति पर छोड़ने की इच्छा या प्रस्ताव के संबंध में लिखित रूप से दी गई एक औपचारिक सूचना होती है कि हम त्याग पत्र दे रहे हैं। भारतीय प्रशासनिक सेवा के लिए कार्मिक विभाग नामक कैडर नियंत्रण विभाग के दिशा निर्देशों में उल्लेख किया गया है कि त्यागपत्र स्पष्ट और बिना किसी शर्त के होना चाहिए। मतलब त्यागपत्र स्पष्ट होना चाहिए और बिना किसी शर्त के होना चाहिए। सेवा से त्यागपत्र देना सरकार की स्वैच्छिक सेवानिवृत्त योजना वीआरएस को स्वीकार करने से पूर्णतः भिन्न है। ये अलग है, ठीक है, वीआरएस से त्यागपत्र देना। वीआरएस का विकल्प चुनने वाले कर्मचारी पेंशन के हकदार होते हैं, जबकि त्यागपत्र देने वाले कर्मचारियों को पेंशन प्राप्त नहीं होता। जो वीआरएस चुनते हैं उन्हें पेंशन मिलती है। डीसीआरबी की नियमावली के नियम पाँच में कहा गया है कि किसी ऐसे व्यक्ति को कोई भी सेवानिवृत्त लाभ प्रदान नहीं किया जा सकता जिसे सेवा से बर्खास्त या हटा दिया गया है, जिन्हों जिसने सेवा से त्यागपत्र दे दिया है, ठीक है। तो जिसने जिसे सेवा से हटाया गया उसने त्यागपत्र दे दिया है तो उसे कोई सेवानिवृत्ति लाभ प्रदान नहीं किया जा सकता। किसी कैडर राज्य <clears throat> कैडर राज्य में सेवारत एक अधिकारी को अपना त्यागपत्र राज्य के मुख्य सचिव को प्रस्तुत करना होता है। तो त्यागपत्र किसे देता है? जो मुख्य सचिव होता है उसको देता है। कोई अधिकारी जो केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर है उसे अपना त्यागपत्र संबंधित मंत्रालय विभाग के सचिव को सौंपना आवश्यक होता है, ठीक है। जो केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पे है, अगर राज्य में सेवा नहीं सेवारत है तो उसको त्यागपत्र राज्य के मुख्य सचिव को, और जो केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर है उसे अपना त्यागपत्र संबंधित मंत्रालय विभाग के सचिव को सौंपना आवश्यक है। इसके पश्चात मंत्रालय विभाग अपनी टिप्पणियां सिफारिशों के साथ अधिकारी के त्यागपत्र को <clears throat> संबंधित राज्य कैडर को भेजता है। तो मंत्रालय क्या होगा फिर उसको राज कैडर के पास भेजेगा। डी डी सी आर बी की संशोधित नियमावली के नियम पाँच जो का वन ए है उसके वन में उल्लेख किया गया है कि केंद्र सरकार किसी अधिकारी को जनहित में अपना त्यागपत्र वापस लेने की अनुमति दे सकती है। केंद्र सरकार चाहे तो अधिकारी को जनहित में अपना त्यागपत्र वापस लेने की अनुमति दे सकती है। वर्ष 2011 में इस नियमावली में किए गए संशोधन में कहा गया कि त्यागपत्र के प्रभावी होने और त्यागपत्र वापस लेने की अनुमति के परिणामस्वरूप सदस्य के सेवा पर पुनः लौटने की अनुमति दिए जाने की तिथि के मध्य सेवा की अनुपस्थिति की अवधि नब्बे दिन से अधिक नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो बीच का टाइम नब्बे दिन से ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
तो फिफ्टी फाइव का हमारा बी सही है, दूसरा तीसरा सही है, पहला सही नहीं है। ठीक है, फिफ्टी सिक्स देखते हैं। गुप्तकालीन धार्मिक स्थिति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, गुप्तकाल में भगवान पंथ का उदय हुआ जो भगवान विष्णु तथा उनके अवतारों की पूजा अर्चना पर आधारित था। दूसरा, गुप्त शासक हिंदू धर्म के कठोर अनुयायी थे और उन्होंने बड़ी संख्या में बौद्ध अनुयायियों पर अत्याचार किया। तीसरा, तंत्रवाद के उदय के कारण हिंदू और बौद्ध धर्म के देवी पूजन की प्रथा प्रारंभ हुई। उनमें से कौन से सही है? ए केवल एक दो, बी केवल दो तीन, सी एक तीन, डी एक दो तीन। फिफ्टी सिक्स का हमारा सी सही है। गुप्त शासकों द्वारा भगवान भागवत पंथ को प्रश्रय प्रदान किया गया। जो गुप्त शासक थे उन्हें जो भागवत पंथ था उसको प्रश्रय दिया, लेकिन वे अन्य धर्मों के प्रति भी सहिष्णु थे। मतलब वो अन्य धर्मों के लिए को भी साथ लेकर चल रहे थे। चंद्रगुप्त द्वितीय और हर्षवर्धन के समय से भारत यात्रा पाए चीनी तीर्थयात्री क्रमशः फाह्यान और ह्वेनसांग के यात्रा वृत्तांतों से ये स्पष्ट होता है कि उस समय बौद्ध धर्म भी प्रगति पर रहा। तो पता चलता है कि जैसे कि चंद्रगुप्त द्वितीय के समय आया और आया जो फाह्यान और हर्षवर्धन के समय पे ह्वेनसांग, उनके यात्रा वृत्तांतों से पता चलता है कि बौद्ध धर्म प्रगति पर था। अपने प्रारंभिक जीवन में शैव मत को मानने के बावजूद हर्षवर्धन ने बौद्ध धर्म को स्वीकार कर लिया था। ठीक है, तो पहले हर्षवर्धन शैव मत को मानता था, लेकिन फिर उसने बौद्ध धर्म को स्वीकार और वह इस धर्म का महान संरक्षक बन गया था। उसने महायान को लोकप्रिय बनाने के लिए कन्नौज में एक सभा का आयोजन किया था। उसके शासनकाल में नालंदा बौद्ध धर्म की महायान शाखा का प्रमुख शिक्षा केंद्र बनकर उभरा। तो जो हर्षवर्धन था, ठीक है, उसने क्या है, कन्नौज में एक सभा का आयोजन किया था महायान को लोकप्रिय बनाने के लिए, और नालंदा जो था वो महायान शाखा का प्रमुख शिक्षा केंद्र था उसके समय। अन्य देशों विदेशों के विद्यार्थी भी इस विश्वविद्यालय में ज्ञानार्जन के लिए आते थे। ह्वेनसांग के अनुसार यह विश्वविद्यालय, देखिए ह्वेनसांग के अनुसार यह विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय सौ गाँवों के राजस्व से संचालित होता था। भागवत पंथ भगवान विष्णु तथा उसके अवतारों की पूजा अर्चना पर आधारित था। जो भागवत पंथ था उसमें भगवान विष्णु की पूजा होती थी। इसमें वैदिक कर्मकांडों तथा बलि के स्थान पर भक्ति और अहिंसा पर बल दिया गया, भक्ति और अहिंसा पर उन पर बल दिया। नया पंथ काफ़ी उदारवादी तथा निम्न जातियों के लोग भी इसका अनुसरण करते थे। ये उदारवादी था। भाग भागवत पंथ के मुख्य ग्रंथ भगवत गीता के अनुसार जब भी कोई अधर्म होता है भगवान विष्णु मानव रूप में जन्म लेते हैं तथा लोगों की रक्षा करते हैं। इसके तहत विष्णु के दस अवतारों को माना गया है। प्रत्येक अवतार के गुणों को लोकप्रिय बनाने के लिए पुराणों की रचना की गई। ठीक है, तो इसके लिए पुराण की रचना की गई। साथ ही गुप्तकालीन मंदिरों में देवताओं की प्रतिमाएं स्थापित होती थी। जो गुप्तकालीन मंदिर थे वहाँ देवताओं की प्रतिमाएं स्थापित होती थी। पाँचवीं शताब्दी के पश्चात ब्राह्मण ब्राह्मणों का नेपाल, असम, बंगाल, उड़ीसा, मध्य प्रदेश और दक्कन के प्रदेशों से जनजातीय क्षेत्रों में अनुदान के रूप में भूखंड मिलने प्रारंभ हो गए। देखिए ब्राह्मणों को मतलब बहुत सारी भूमि मिलने लगी अनुदान में। परिणामस्वरूप ब्राह्मणवादी समाज में जनजातीय तत्व सम्मिलित हो गए।
थे। ब्राह्मणों ने उनके कर्मकांड और देवी देवताओं को अपना लिया था। ब्राह्मणवादी संस्कृति और जनजातीय परंपराओं के इस सम्मिश्रण ने तंत्रवाद को जन्म दिया, ठीक है। तो मतलब क्या हुआ कि भूमि मिलने लगी तो जनजातियाँ भी जो वहाँ रहती थी वो इनमें मिल गई, तो दोनों के मिश्रण से क्या हुआ, तंत्रवाद को जन्म मिला। इसमें लिंग और जाति आधारित भेदभाव नहीं थे तथा इसमें महिलाओं शूद्रों दोनों को महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त था। इसमें स्त्री को शक्ति और ऊर्जा का केंद्र माना। तंत्र के सिद्धांत ने शैव वैष्णव के साथ बौद्ध और जैन धर्म को भी प्रभावित किया। परिणामस्वरूप इन क्षेत्रों में देवी पूजन की प्रथा आरंभ हुई। तो 56 का हमारा सी सही है, केवल एक और तीन सही है, दूसरा सही नहीं है, ठीक है। अब 57 देखते हैं। मौर्योत्तर काल 200 ईसा पूर्व से 300 ईस्वी के दौरान भारत पर कई पर मध्य एशियाई शक्तियों के प्रभाव के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए शकों और कुषाणों ने मौर्य काल की तुलना में बेहतर अश्वारोही सेना की परंपरा प्रारंभ की। बी इन्होंने भारतीय उपमहाद्वीप में व्यापक स्तर पर सोने के सिक्के जारी किए। सी इस अवधि के दौरान बौद्ध धर्म की महायान शाखा का उद्भव और बुद्ध की मूर्ति पूजा शुरू हुई। डी भारत में कुषाणों द्वारा शासन की छत्र व्यवस्था की शुरुआत की गई। तो 57 का देखिए हमारा डी सही है, पर यहाँ पे भी बहुत वैसा ही लिखा हुआ है, शायद ऐसा छपा ही होगा। भारत पर मध्य एशियाई शक्तियों के संपर्क के सांस्कृतिक परिणाम हुए। देखिए उत्कृष्ट अश्वारोही सेना, शक और कुषाणों ने भारतीय संस्कृति के में नवीन अवयवों को जोड़कर इसे अत्यधिक सुदृढ़ बनाया। वे देखिए यहाँ पे बहुत ही अजीब सा लिखा है, मैं आपको आपको समझ में आ रहा है तो आप पॉज करके इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। इनको पढ़ने में बहुत ही दिमाग लग रहा है। बाकी का मैं आपको इसका राइट आंसर बता देती हूँ, क्योंकि आंसर रिपीट होते हैं तो फिर ऐसा आपको मिल जाएगा। अगर आपको समझ में आ रहा है तो आप पॉज करके इसको देख लीजिए, ठीक है। इसका मैं आपको राइट आंसर बता देती हूँ। 57 का इन्हें पूछा था कौन सा सही नहीं है, तो ए बी सी तो सही है, ठीक है। ये इन्हें पूछा था क्वेश्चन है मौर्योत्तर काल के दौरान भारत पर मध्य एशियाई शक्तियों के प्रभाव के संदर्भ में कौन सा सही नहीं है। तो शकों और कुषाणों ने मौर्य काल की तुलना में बेहतर अश्वारोही सेना की परंपरा प्रारंभ की, सही है। इन्होंने भारतीय उपमहाद्वीप में व्यापक स्तर पर सोने के सिक्के जारी किए, ये भी सही है। इस अवधि के दौरान बौद्ध धर्म की महायान शाखा का उद्भव और बुद्ध की मूर्ति पूजा शुरू हुई, ये भी सही है। डी सही नहीं है। बाद में कुषाणों द्वारा शासक की छत्र व्यवस्था की शुरुआत की गई, शकों ने की थी, कुषाणों ने उसे सशक्त बनाया था, ठीक है। 58 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से घटक सारनाथ सिंह शीर्ष के अवयव या भाग हैं? ए सर्वोपरि तल धर्मचक्र, दूसरा कमल घंटी का आधार, तीसरा स्तंभ, चौथा उस पर बना हुआ एक ढोल जिसमें चार पशु दक्षिणावर्त गति के साथ प्रदर्शित है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग का सही आंसर बताना है। ए केवल एक दो, बी केवल दो तीन चार, सी केवल एक तीन, डी एक दो तीन चार। तो बताना है कि जो सारनाथ सिंह शीर्ष है उसके क्या अवयव और भाग है इनमें से।
तो 58 का हमारा डी सही है। वाराणसी के निकट सारनाथ में लगभग सौ वर्ष पहले खोजे गए सिंह शीर्ष को आमतौर पर सारनाथ सिंह शीर्ष कहा जाता है। तो इसको ये मिला था वार वारणा, वाराणसी के निकट सारनाथ में। ये मौर्यकालीन मूर्तिकला का एक सर्वोत्कृष्ट उदाहरण है। तो किसका उदाहरण है? मौर्यकालीन जो मूर्तिकला थी उसका उदाहरण है। इसे भगवान बुद्ध द्वारा धर्मचक्र प्रवर्तन अर्थात प्रथम उपदेश देने की ऐतिहासिक घटना की स्मृति में सम्राट अशोक द्वारा बनवाया गया। तो बुद्ध ने जब प्रथम उपदेश दिया था, जिसे बोलते हैं धर्मचक्र प्रवर्तन, तो उस घटना की स्मृति में अशोक ने बनवाया था। इस सिंह शीर्ष के मूलतः पांच अवयव और भाग थे। कौन से भाग थे? स्तंभ था जब कई भागों में टूट चुका है, शाफ्ट, ठीक है। एक कमल घंटे का आधार था, उस पर बना हुआ एक ढोल जिसमें चार पशु दक्षिणावर्त गति के साथ दिखाए गए हैं। चार पशु थे। चार राशि शानदार सिंगों को आगे पीछे जुड़ी हुई आकृतियाँ, चार सिंह की आकृतियाँ। सर्वोपरि तल धर्मचक्र जो कि एक बड़ा पहिया, ठीक है, धर्मचक्र दिखाया है, एक बड़ा पहिया। वर्तमान समय में ये चक्र टूटी अवस्था में उपलब्ध है और सारनाथ के स्थलीय संग्रहालय में रखा हुआ है। इस शीर्ष सिंह को ऊपरी चक्र, स्तंभ और कमलाधार के बिना स्वतंत्र भारत के राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में इसे अपनाया गया है। तो 58 का हमारा डी सही है, चारों ही सही है। अब देखते हैं 59, प्राचीन भारत के बाद की धार्मिक परंपराओं की निम्नलिखित विशेषताओं में से कौन सी सिंधु घाटी सभ्यता में प्रचलित थी? एक मूर्ति पूजा, दूसरा मंदिर में पूजा, तीसरा वृक्ष पूजा, चौथा अनुष्ठानिक स्नान। बताना है सही आंसर। ए केवल एक दो तीन, बी केवल एक तीन चार, सी केवल तीन, डी एक चार। 59 का बी सही है। सिंधु घाटी सभ्यता की परंपराएं और धार्मिक प्रथाएं इसके पतन के बाद भी जीवित रहीं और भारतीय सभ्यता का एक अभिन्न अंग बन गई। सिंधु घाटी के लोगों की धार्मिक प्रथाओं और मान्यताओं के बारे में जानकारी विभिन्न स्थानों पर पुरातात्विक खोजों से प्राप्त होती है। सिंधु घाटी स्थलों से आभूषण के से लदी नारी मृण मूर्तियाँ मिली हैं। तो नारी की मूर्तियाँ मिली हैं जिसमें से कुछ के शीर्ष पर विस्तृत प्रसाधन अलंकृत थे। इन्हें मातृ देवियों की संज्ञा दी गई, तो इन्हें बोलते हैं कि मातृ देवी है। मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति मुहर पर यौगिक मुद्रा में बैठे एक देवता का चित्र है। जो मोहनजोदड़ो है वहाँ से पशुपति मुहर पर यौगिक मुद्रा में बैठे एक देवता का चित्र है। इससे ये साक्ष्य मिलता है कि सिंधु घाटी सभ्यता में मूर्ति पूजा होती थी, तो इसमें मूर्ति पूजा थी। मोहनजोदड़ो में पाए गए विशाल स्नानागार की संरचना अनुष्ठानिक अनुष्ठानिक स्नान की परंपरा को इंगित करती है। अनुष्ठानिक स्नान भारतीय सभ्यता का एक अभिन्न अंग रहा है, ठीक है। तो ये भी थी। अनेक मोहरों में वृक्ष पूजा और पशु पूजा के साक्ष्य मिले हैं। तो वृक्ष पूजा और पशु पूजा के साक्ष्य मिले हैं। हड़प्पा की मोहरों, सील्स, मुद्रांकों मुद्रांकनों, सीलिंग्स, बाजूबंदों और आयताकार ताम्र पट्टियों पर कई वृक्षों, पादपों और पशुओं की छवियां चित्रित है, जिनमें से कुछ का धार्मिक महत्व था। पीपल के वृक्ष पिकस रिलीजियासा का प्राय मोहरा मोहर पर देखा जा सकता है। पीपल के वृक्ष को मोहर पर देखा जा मोहरों पर देखा जा सकता है, जिससे ज्ञात होता है कि सिंधु घाटी में वृक्ष पूजा होती थी। तो वृक्ष पूजा होती थी मानते हैं। मंदिर में पूजा की परंपरा सिंधु घाटी सभ्यता में मौजूद नहीं थी, क्योंकि मंदिरों में कोई साक्ष्य नहीं प्राप्त हुए। किसी भी हड़प्पा स्थल पर मिली एक भी संरचना को निश्चित रूप से मंदिर के रूप में नहीं पहचाना जा सकता। तो मंदिर वंदिर के ज़्यादा हमें साक्ष्य नहीं मिले हैं।
तो फिफ्टी नाइन का हमारा बी सही है, एक तीन चार सही है। सिक्सटी देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय अपराध न्यायालय आईसीसी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे रोम संविधि के तहत सृजित किया गया था। दूसरा, इसका मुख्यालय हेग में अवस्थित है। तीसरा, रूस आईसीसी का सदस्य है। तो बताना है कौन सा सही है। एक दो, बी एक तीन, सी केवल दो, डी एक दो तीन। सिक्सटी का हमारा ए सही है। हाल ही में जर्मनी, फ्रांस और अन्य देशों ने रूस पर यूक्रेन की राजधानी कीव के बाहर बुका शहर में युद्ध अपराध करने का आरोप लगाया है। अंतर्राष्ट्रीय अपराध न्यायालय international criminal court ICC Rome संविधि द रोम स्टैचू नामक एक अंतर्राष्ट्रीय संधि द्वारा शासित होता है। तो रोम संविधि से ये शासित होता है। यह जो ठीक है, ये रोम संविधि अंतर्राष्ट्रीय संधि द्वारा शासित होता है आईसीसी। ये विश्व का प्रथम स्थायी अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय है। ठीक है, अब देश में तो होते हैं, ये देश का बाहर विश्व का प्रथम स्थायी अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक न्यायालय है। आईसीसी का मुख्यालय कहाँ है? हेग, नीदरलैंड में अवस्थित है। इस मामले की जांच करता है कि जहां आवश्यक हो नरसंहार, युद्ध अपराध, मान, मानवता के विरुद्ध अपराध, आक्रमण के अपराध जैसे अंतर्राष्ट्रीय समुदाय के लिए चिंताजनक सर्वाधिक गंभीर अपराधों के दोषी आरोपियों पर मुकदमा चलाता है। संयुक्त राष्ट्र चार्टर के अध्याय जो हमारा सात है के तहत अंगीकृत संकल्प के अनुसार संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएनएससी मामले को आईसीसी को भी संदर्भित कर सकती है। ठीक है, जो यूएनएससी है मामले को आईसीसी को भी संदर्भित कर सकती है। आईसीसी संयुक्त राष्ट्र का एक संगठन नहीं है, किंतु इसका संयुक्त राष्ट्र के साथ सहयोग समझौता है। आईसीसी जो है वो संयुक्त राष्ट्र का संगठन नहीं है, लेकिन इसके साथ एक सहयोग समझौता है। भारत ने रोम संविधि पर ना तो हस्ताक्षर किया और ना ही इसका अनुसमर्थन किया है। विश्व की अधिकांश जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करने वाले ऐसे कई प्रमुख देश हैं जिन्होंने रो, रोम संविधि पर हस्ताक्षर नहीं किया है। तो किन ने इस पर हस्ताक्षर नहीं किए? इनमें संयुक्त राज्य अमेरिका आ जाता है, रूस, चीन, भारत, यूक्रेन, पाकिस्तान, इंडोनेशिया सहित कई इस्लामिक देश इसमें शामिल हैं। किंतु यूक्रेन ने वर्ष 2014 में रूस द्वारा क्रीमिया पर कब्जा करने के बाद अपने क्षेत्र पर कथित अत्याचारों की जांच के लिए स्वीकृति दे दी है। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय अपराध न्यायालय का गठन रोम संविधि के तहत 1998 में किया गया था। प्रारंभ में 60 सदस्य देशों ने इसका अनुसमर्थन किया था, जो अब बढ़कर 123 हो चुके हैं, 123। इसमें 1 जुलाई 2002 से अपना कार्य प्रारंभ किया। आईसीसी के निर्णय बाध्यकारी अंतिम होते हैं और इनके विरुद्ध अपील नहीं की जा सकती। तो आईसीसी के जो निर्णय होते हैं वो बाध्यकारी होते हैं, अंतिम होते हैं और इनके विरुद्ध अपील नहीं हो सकती। लेकिन देखिए कौन कौन शामिल है ये ध्यान रखिए। संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस, चीन, भारत, यूक्रेन, पाकिस्तान, इंडोनेशिया इसमें शामिल नहीं है। तो सिक्सटी का हमारा ए सही है, केवल एक और दो सही है। बाकी के क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं। आपका दिन अच्छा हो। Thank you.